एंड गाइज, uh, यहाँ पे आज का लेक्चर चालू करने के पहले मैं आपको कुछ पॉइंट्स जो हाईलाइट करा रहा हूँ वो ये है कि as as we all know कि ये टाइम के जो एग्ज़ाम्स हो रहे हैं वो एग्ज़ाम्स uh, सिर्फ नाम के हो रहे हैं। अब प्रैक्टिकल एग्ज़ाम वाइवा फॉर्मेट में कभी नहीं हम लोगों ने देखा है, लेकिन हो रहा है। तो अभी आप पाँच क्वेश्चन वाइवा के आंसर करेंगे और उसमें आपको पचास मार्क मिलेंगे। सेम वे में आप जो एमसीक्यू टाइप एग्ज़ाम देंगे, घर पे बैठ के दे रहे हैं, तो we all know the end result क्या होगा। कोई फेल तो होना नहीं है, सबको अच्छे मार्क्स आने। तो ये अच्छे मार्क्स के बेस के ऊपर कंपनीज डायरेक्टली आपको सेम सिक्स के रिजल्ट के ऊपर तो जल्दी से हायर करेंगे नहीं, तो कंपनीज जो है वो रिस्ट्रिक्ट करेंगे न्यू हायरिंग से। कहीं पे ओपनिंग्स हो रहा है, कोई अगर जॉब पे लग भी रहा है तो जितने नॉर्मल सिनारियोज में लोग लोगों को जॉब मिल रहे थे उतने नहीं मिलेंगे। तो आपके पास बेस्ट चांस है, आप जब पास आउट होंगे तो आपके बैच के लिए ज़्यादा वैकेंसीज रहेंगे मार्केट में। तो इसके लिए खुद को थोड़ा सा प्रिपेयर करो, जो आप प्रोजेक्ट पे वर्क कर रहे हो उस पर क्लैरिटी रखो, because mainly questions उसी पे आते हैं। मैं आपको जो अगर आप जावा या कुछ पढ़ते हैं और उसमें जो आपको ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड के कंसेप्ट पूछते हैं वो इंटरव्यू में रेयरली पूछते हैं। ऐसा नहीं है कि आपको वहाँ पे पूछेंगे क्लास का डेफिनेशन बताओ, overloading method, overloading riding, inheritance, ये वो क्या होता है, ऐसे ऐसे क्वेश्चंस रेयरली वहाँ पे पूछते हैं। वो क्वेश्चंस नहीं रहते, थोड़े प्रैक्टिकल टाइप के रहते हैं। और उसमें भी ज़्यादा फोकस रहता है कि आपने जो प्रोजेक्ट बनाया उस पर आपने क्या मेहनत किया है, उसमें से आपने कितना सीखा है। Because अगर आपने बिना आपको किसी ने प्रोजेक्ट बनाना सिखाया नहीं था, फिर भी अगर आप खुद से प्रोजेक्ट बना के कितना सीख रहे हो तो that shows your potential कि अगर बिना सिखाए अगर आपने ऐसा प्रोजेक्ट बनाया तो अगर हम लोग आपको ट्रेनिंग प्रोवाइड करेंगे तो आप काफ़ी अच्छा आउटपुट दे सकते हो। तो ये बेसिस के ऊपर कंपनीज हायर करते हैं। सो मेक श्योर कि आपके पास एक बहुत अच्छा चांस रहेगा जब आप टीवाई में पास आउट होंगे। आपके रेगुलर एग्जाम्स ही होने हैं, गारंटी हंड्रेड परसेंट वो ही होना है। आपके टाइम पे कोई ऑनलाइन एग्जाम्स नहीं होना है, तो आपको खुद से वो स्पेसिफिक थियरी नॉर्मल एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर रहना है। और वैसे एग्जाम्स होंगे तो ही मार्केट में जॉब्स मिलेंगे। एमसीक्यू एग्जाम्स के लिए जॉब नहीं मिलना है ज़्यादा। सो, आपके पास अपॉर्चुनिटी है, यूटिलाइज करो उसको, ट्राई करो कि आप मैक्सिमम यूटिलाइज कर सको वो अपॉर्चुनिटी को, और जिससे अच्छे से अच्छे कंपनी में आप बहुत ईजीली कहीं पे तो जॉब मिल सकता है आपको। तो आपके प्रोजेक्ट के कंसेप्ट क्लियर होने चाहिए, बस वो अगर क्लियर है, लॉजिक अगर क्लियर है, आपने क्या डेवलप किया है, क्यों डेवलप किया है, तो बहुत ईजीली मिल जाएगा। और उसका एक ही वे है कि आप ऑनलाइन कोई एक कोर्स फॉलो करो जिससे आप बना सकते हो वो प्रोजेक्ट को। तो इसके लिए मैं कंटिन्यूसली एम्फेसाइज कर रहा हूँ वो चीज़ों पे। ओके, ठीक है। सो आज का लेक्चर लास्ट लेक्चर हम लोगों ने ये वाला टॉपिक कंप्लीट किया था। ओके, आज हम लोगों को स्टार्ट करना है फ्रॉम द क्रिटिकल पाथ। अब क्रिटिकल पाथ होता क्या है? As the name suggest, critical path मतलब जो बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है आपके प्रोजेक्ट का। क्रिटिकल पाथ मतलब बहुत इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट है आपके, बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है आपके प्रोजेक्ट का, जिसके बिना आपका प्रोजेक्ट आगे नहीं बढ़ सकता, या जो प्रोजेक्ट का पार्ट जब तक प्रॉपर नहीं बनता है तब तक आपका प्रोजेक्ट सक्सेसफुली कंप्लीट नहीं होगा। अगर आपने कर भी दिया कंप्लीट तो भी जो यूज़र या क्लाइंट एंड है वहाँ पे वो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम फेस करेगा। सो क्रिटिकल पाथ में अगर कहीं पे भी अगर डिले होता है तो that delay can delay the whole project because this is the most important part of your project. Critical सबसे इंपॉर्टेंट जो डेवलपमेंट पार्ट, जो सबसे इंपॉर्टेंट जो एल्गोरिदम आपके एप्लीकेशन के रहेंगे वो क्रिटिकल पाथ में होता है। तो अगर यहाँ पे अगर डिले हुआ तो आपका पूरा प्रोजेक्ट डिले होगा, यहाँ पे अगर प्रॉब्लम हुआ तो पूरे प्रोजेक्ट में प्रॉब्लम होगा। ये बेसिकली मेन सिनारियोज होता है। तो आपको ये वे में याद रखना है कि क्रिटिकल पाथ कैसे वर्क करते हैं, because अगर क्रिटिकल पाथ में अगर कहीं पे भी आप देखो, यहाँ पे क्या बोला आपको कि क्रिटिकल पाथ वाला पार्ट जो भी हम लोग डेवलप करेंगे उसमें हम लोग बहुत इंपॉर्टेंट हम लोग के जो डेवलपर्स होंगे, जो एक्सपीरियंस डेवलपर्स है, जिन जिनके ऊपर हम लोग काफ़ी लेवल तक ट्रस्ट कर सकते हैं कि हाँ इनके थ्रू अगर कुछ डेवलपमेंट्स हो रहे हैं तो उसमें <clears throat> सॉरी इनके थ्रू अगर कोई डेवलपमेंट्स हो रहे हैं तो उसमें नंबर ऑफ एरर्स बहुत मिनिमम रहेंगे, और सिक्योरिटी एस्पेक्ट वाइज भी हम लोग ये डेवलपमेंट्स पे ट्रस्ट कर सकते हैं। सो, यहाँ पे हम लोग वो देखेंगे। सो, यहाँ पे अगर आप देखेंगे आपको क्या बोला है, फ्री एंड इंटरफियरिंग फ्लोट, कि जैसे हम लोग को क्या बोला है, B can three days late, मतलब यहाँ पे हम लोग बता रहे हैं कि हम लोग के पास कितने दिन है और उसमें से कितने दिन तक कौन वेट कर सकता है। ओके, सो यहाँ पे अगर आप देखेंगे आपको क्या बोला है कि सपोज हम लोग के पास यहाँ पे ए है जिसके पास कितने वीक्स का टाइम है और वो कितना अगर डिले भी करता है तो हम लोग कितने वीक तक बेयर कर सकते हैं। सेम वे अगर यहाँ पे आप देखेंगे बी के पास चार वीक का टाइम है, ओके, और उसमें अगर वो सपोज तीन दिन या कुछ लेट करता है, still it will work. So ऐसे कुछ पॉइंट्स पे हम लोग फोकस कर रहे हैं, ठीक है। So B can be further two days late minus affect D but not the project end date. So मतलब यहाँ पे क्या होगा, छोटे मोटे जो आपके टास्क है इसमें अगर हम लोग डिले होते हैं तो आपके आगे के सर्टन टास्क डिले होंगे, पूरा प्रोजेक्ट डिले नहीं होगा। लेकिन क्रिटिकल पाथ में अगर आप डिले होते हो तो पूरा प्रोजेक्ट डिले हो जाएगा। ओके, बस यही लास्ट वाला पार्ट था। और आज हम लोगों को जो स्टार्ट करना है वो क्रिटिकल पार्ट क्रिटिकल पाथ वाला जो कंसेप्ट है ना, वो यहाँ पे अप्लाई होगा अभी। इसके लिए मैंने वो छोटा सा टॉपिक आपका चैप्टर सिक्स का यहाँ पे ये ये टॉपिक के लिए रिस्क मैनेजमेंट चैप्टर सेवन के लिए बाकी रखा था। अब चैप्टर सेवन क्या बताता है, ध्यान से देखो, रिस्क मैनेजमेंट। अब रिस्क मैनेजमेंट क्या बोल रहा है कि आप जब क्रिटिकल पाथ्स पे वर्क करते हो, आप जब कोई एक प्रोजेक्ट पे वर्क करते हो, तो अगर आपने उसका एक क्लियर उसका एक क्लियर डायरेक्शन अगर डिफाइन नहीं किया है कि हम लोगों का प्रोजेक्ट कौन से डायरेक्शन में प्रोग्रेस होना चाहिए, कौन डेवलपमेंट कर रहा है, कौन से सबसे इंपॉर्टेंट क्रिटिकल पार्ट है हम लोगों के प्रोजेक्ट के, और वो पार्ट डेवलप करने के लिए आपके कितने एफर्ट्स जा रहे हैं, अगर वो पार्ट अगर डिले हो रहा है तो आपका प्रोजेक्ट कितना अफेक्ट होगा, कितना रिस्क हो सकता है, ये सारे पॉइंट्स पे हम लोग यहाँ पे बात करेंगे। सो अगर लर्निंग ऑब्जेक्टिव हो तो बहुत सिंपल है, रिस्क क्या होगा, रिस्क मैनेजमेंट कैसे होगा, ये समझना आपको। कैटेगरी बनाएंगे हम लोग रिस्क के। सो, सबसे पहले तो रिस्क को आइडेंटिफाई करना पड़ेगा, because जब तक आपको समझ में नहीं आएगा कि रिस्क है क्या, तब तक हम लोगों को पता ही नहीं चलेगा ना कि हम लोग कौन से रिस्क के साथ, कौन से रिस्क को टैकल करने वाले हैं। Then एक बार अगर रिस्क आपको पता चला, आइडेंटिफाई हुआ, तो उसको एनालाइज करेंगे, उसको सॉल्व कैसे कर सकते हैं उसका प्लानिंग करेंगे। और जब हम लोगों ने सॉल्व किया या जब हम लोग सॉल्व कर रहे हैं तो कंटिन्यूस मॉनिटरिंग फेज चलेगा, जहाँ पे हम लोग बताएंगे कि ओके हम लोगों ने जो प्लानिंग किया था रिस्क अवॉइड करने के लिए वो रियल में वर्क कर रहा है या स्टिल वहाँ पे कोई प्रॉब्लम्स है, ये होगा। और ये सब के लिए हम लोग एक पर्ट चार्ट भी बनाएंगे, लास्ट जो हम लोगों ने देखा था, लास्ट जो हम लोगों ने देखा था वैसा। अब यहाँ पे रिस्क में हम लोग क्या बात कर रहे हैं, रिस्क है मतलब हम लोग बताएंगे कि पॉसिबल आपके फ्यूचर प्रॉब्लम्स क्या है, बराबर है। लाइक like, अगर ऐसा कोई रिस्क आया, रिस्क मतलब अननोन अननोन कोई प्रॉब्लम आपके सॉफ्टवेयर में अफेक्ट कर रहा है, अननोन आपने आइडेंटिफाई नहीं किया है, तो अभी अननोन प्रॉब्लम्स के लिए हम लोग प्रिकॉशंस ले सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि जो जो प्रिकॉशंस लिए वही टाइप के खाली प्रॉब्लम्स आएंगे। It might possible कि जो हम लोगों को नहीं पता है वैसे टाइप का भी कोई प्रॉब्लम आ सकता है। आपने बहुत बार देखा रहेगा कि अगर मैं बोल रहा हूँ कि अगर मैं कार चला रहा हूँ तो वहाँ पे सीट बेल्ट की ज़रूरत है हम लोगों को, ओके। तो सपोज अगर मैं सीट बेल्ट की मैंने लगाया है वहाँ पे, लेकिन फिर भी अगर फिर भी अगर कोई प्रॉब्लम हो रहा है तो वो टाइम पे हम लोग क्या करेंगे। सो, वो स्पेसिफिक पॉइंट्स पे हम लोग यहाँ पे बात कर रहे हैं कि अगर हम लोगों ने सीट बेल्ट लगाया और फिर भी अगर एक्सीडेंट होता है तो फिर हम लोग क्या कर सकते हैं। अगर ये क्लियर डायरेक्शन या ये क्लियर आइडिया अगर आपके पास नहीं है तो फिर it creates a problem.
सेकेंड थिंग, अब अगर हम लोगों ने प्रिकॉशंस लिए थे, लेकिन वो प्रिकॉशंस लिए थे एक्सीडेंट्स के लिए, अर्थक्वेक के लिए या फ्लड्स के लिए नहीं लिए थे। अगर फ्लड आ रहा है तो कोई सीट बेल्ट आपको नहीं बचा सकता, अगर एक्सीडेंट हो रहा है तो सीट बेल्ट एक लेवल तक आपको बचाएगा, एयरबैग उससे आगे लेवल तक आपको बचाएगा, लेकिन एक लिमिट के आगे ये दोनों काम नहीं करेंगे। अगर रिस्क जो है, रिस्क सपोज लैंडस्लाइड का है, लैंडस्लाइड हो रहा है, ऊपर से पत्थर आ रहा है, या फिर अर्थक्वेक टाइप का है, या पानी बहुत ज़्यादा है तो फ्लड टाइप सिचुएशन है, तो ये जो काइंड ऑफ सिचुएशन है ना, यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको आपने जो प्रिकॉशंस लिए वो आपको हेल्प ही नहीं कर सकते, क्योंकि हम लोगों ने नहीं सोचा था कि सडनली वहाँ पे कहीं पे तो एक जगह पे ऐसे कोई प्रॉब्लम्स हो जाएंगे। गेटिंग? सो ये पॉइंट्स के ऊपर आपको फोकस करने आना चाहिए कि जब अगर हम लोग कोई पॉसिबल रिस्क की बात करते हैं तो वो रिस्क कितने बड़े हो सकते हैं और फ्यूचर उसके कोई दूसरे रिस्क कैसे हो सकते हैं, ये आपको समझना है। क्योंकि अगर वो आपको नहीं समझा तो फिर अगेन हम लोग उसको रिकवर या उससे प्रोटेक्ट कैसे करेंगे खुद को, ये पता नहीं चलेगा। सो, यहाँ पे क्या बोला है, they involve a possible cause and effects. Simple है, कॉज क्या हो सकता है, क्या प्रॉब्लम हो सकता है, उसके इफेक्ट क्या हो सकते हैं, और उसको हम लोग अगर आ, आ, उसको अगर हम लोग अभी बना रहे हैं तो प्रॉब्लम क्या होगा, अगर उसको हम लोग डिले कर रहे हैं बाद में बनाएंगे तो क्या प्रॉब्लम हो सकता है, अगर हम लोग उसको बहुत लिमिटेड वे में अगर यूज़ करें तो क्या हम लोगों के प्रॉब्लम्स हो सकते हैं, ये सारे पॉइंट्स पे हम लोग फोकस करते हैं। सो, यहाँ पे अगर आप देखेंगे कैटेगरी ऑफ रिस्क, रिस्क का मतलब यहाँ पे क्या रहेगा, एक एक्टर है, बराबर है। एक्टर मतलब सपोज जो आपका सॉफ्टवेयर यूज कर रहा है, अब उसके पास रिस्क कौन से हो सकते हैं, जो उसको टास्क दिया है वो टास्क कैसे परफॉर्म करना है सबसे पहले तो वो पता नहीं है, या ये टास्क परफॉर्म करने के लिए जो आपने टेक्नोलॉजी यूज किया है, mobile app, website, cloud technology जो भी है, वो उसको उसके साथ वो काफ़ी अटैच नहीं है, क्लियर नहीं है, या फिर जो स्ट्रक्चर आपका एप्लीकेशन का है वो स्ट्रक्चर यूजर फ्रेंडली नहीं है उसके हिसाब से, उसके पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है, ये अलग अलग पॉइंट्स हो सकते हैं। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो आपको क्या बोला है, actor, those involve in the project, developer भी हो सकता है, यूजर भी हो सकता है, मैनेजर भी हो सकता है, ये सारे एक्टर्स हैं। तो हम लोगों ने एग्जाम्पल क्या लिया, यूजर का एग्जाम्पल लिया, बराबर है। अगर अब अगर मैं डेवलपर का एग्जाम्पल लेता हूँ तो डेवलपर को आपने जो टास्क दिया है वो टास्क मतलब उसको वो स्पेसिफिक डेवलपमेंट करना है यूजिंग स्पेसिफिक टेक्नोलॉजी। अब वो टेक्नोलॉजी के साथ में वो कंफर्टेबल नहीं है सपोज, गेटिंग, या फिर आप जो एक डेवलपमेंट स्ट्रक्चर फॉलो कर रहे हैं वो स्ट्रक्चर ये प्रोजेक्ट से सूटेबल नहीं है, ऐसा डेवलपर को लगता है, और उसकी वजह से हम लोगों के प्रोजेक्ट में रिस्क आने के चांसेस है ज़्यादा।
सो ये सर्टन पॉइंट्स पे हम लोग फोकस कर रहे हैं, ठीक है। सो रिस्क मैनेजमेंट अप्रोच में हम लोग क्या लिखेंगे, प्रोएक्टिव, नाम जैसे पता चल रहा है, अभी इसमें अंदर डिटेलिंग में जाने की जरूरत नहीं है। प्रोएक्टिव मतलब प्रिकॉशंस लो, कोई रिस्क पॉसिबल प्रॉब्लम्स आने के पहले आप प्रोएक्टिव मतलब प्रोटेक्ट करो खुद को, है ना। Proactive approach try to anticipate possible risk कि क्या हो सकता है। रिस्क है, याद रखो, प्रॉब्लम आया नहीं है, फ्यूचर में आ सकता है, फ्यूचर प्रॉब्लम्स वो रिस्क है कि फ्यूचर में ऐसा कुछ हो सकता है, हुआ नहीं है और कंफर्म होगा ये भी कोई गारंटी नहीं है। तो there are possibilities, probability, maths का जो प्रोबेबिलिटी का थियरम है वो यहाँ पे अप्लाई होता है। सो, आप देखो कि अगर मैं कार में एयरबैग लेता हूँ, मुझे डेढ़ दो लाख का एयरबैग अगर पड़ता है, what is the probability कि वो एयरबैग यूज होगा? और हम लोग डेढ़ दो लाख दे, दे के भी हम लोग क्या अज्यूम करते हैं कि भाई वो एयरबैग यूज करने का जरूरत कभी ना पड़े, बराबर है ना। सो that means हम लोग कुछ डेवलप कर रहे हैं तो वो यूज होगा या नहीं होगा, उसकी प्रोबेबिलिटी कितना है वो सबसे पहले। अब आप देखो कि मुंबई रीजन अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, मैं मुंबई की बात कर रहा हूँ, ठीक है। आप अगर अपने रीजन के बाहर देखेंगे, जैसे आप देखो कि रिसेंटली पालघर में आपको बहुत बार न्यूज़ में आपने सुना रहेगा कि अर्थक्वेक, तीन चार बार अर्थक्वेक वहाँ पे फील हुआ। मुंबई की अगर हम लोग बात करें तो अगर हम लोग यहाँ पे अर्थक्वेक आपने रेयरली सुना रहेगा कि हाँ यहाँ पे अर्थक्वेक आया, कोई प्रॉब्लम हुआ, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। It means कि अर्थक्वेक के चांसेस मुंबई में काफ़ी कम है, बराबर है। यहाँ पे वो चांसेस बहुत कम है। तो अगर यहाँ पे हम लोग अगर कोई प्रॉपर्टी डेवलप कर रहे हैं तो उसमें हम लोग अर्थक्वेक के अगेंस्ट उसके बहुत सारे मेजर्स लेंगे, ये काफ़ी कम है क्योंकि उतना हम लोग खर्चा नहीं करेंगे because rarely यहाँ पे अर्थक्वेक आता है। Because geographical location के हिसाब से हम लोग को पता चलता है कि कौन से रीजन में अर्थक्वेक के चांसेस ज़्यादा है, कौन से रीजन में अर्थक्वेक के चांसेस कम है। यहाँ पे अगर हम लोग कोई प्रॉपर्टी बनाते हैं तो हम लोग को यहाँ पे जो ज़्यादा रिस्क के चांसेस होते हैं ना, वो होते हैं कि हर बारिश में फ्लड टाइप सिचुएशन बनता है। तो उससे हम लोग अपने प्रॉपर्टी को, उससे हम लोग अपने घर को कैसे बचा सकते हैं, उसके ऊपर आपको इन्वेस्टमेंट करना है, उसके हिसाब से आपको एंटिसिपेट करना है दी फ्यूचर सिचुएशन या फ्यूचर रिस्क। Then reactive, नाम कैसे पता चल रहा है, प्रोएक्टिव मतलब प्रिकॉशंस ले लो, प्रॉब्लम आने के पहले हम लोग डिफेंड करेंगे, है ना। और रिएक्टिव मतलब प्रॉब्लम आ गया, अब कैसे डील करेंगे। So approach that take no action until an unfavourable event occurs, है ना। रिएक्टिव मतलब अभी यहाँ पे क्या है कि एक प्रोएक्टिव होगा कि प्रॉब्लम या रिस्क, फ्यूचर रिस्क आने के पहले हम लोग प्रिकॉशंस लेंगे। रिएक्टिव मतलब आएगा तब देखा जाएगा।
सिंपल एकदम स्टूडेंट मेंटालिटी अपना, है ना। एग्जाम के टाइम पे हम लोग पढ़ने का बोलते हैं तो क्या बोलेंगे कि हाँ जब एग्जाम आएगा तब देख लेंगे, अभी तो टाइम है ना, चलते हैं तब तक। एग्जैक्टली सेम है, रिएक्टिव है। लास्ट जब तक, जब तक आग नहीं लगता है तब तक वो फील नहीं आता है पढ़ने का। तो लास्ट के दो हफ्ते नहीं बचते, टेंशन नहीं आता है कि भाई अभी पढ़ना ही पड़ेगा नहीं तो पास नहीं होगा, तब तक काम नहीं हो रहा है। Okay, framework dealing with risk कौन से रहेंगे, तो उसमें अगर हम लोग फ्रेमवर्क या आर्किटेक्चर अगर बताए तो क्या आर्किटेक्चर बता रहा है, आइडेंटिफाई करो रिस्क, एनालाइज करो, और अगर नंबर ऑफ रिस्क बहुत ज़्यादा है, जैसे इंडिया में अगर हम लोग बोल रहे हैं हम लोग के पास तीन टाइप के रिस्क है, अर्थक्वेक का, फ्लड टाइप सिचुएशन का, और जब अगर बहुत ज़्यादा बारिश होता है तो जो लाइटिंग होता है तो वो लाइटिंग की वजह से आपको डैमेज हो सकता है। तो ये तीन टाइप के रिस्क को अगर मुझे प्रायोरिटी लिस्ट में डालना है तो मैं सबसे पहले किसको डालूंगा, फ्लड लाइक सिचुएशन जो हर साल आता है। किसी के घर पे लाइट गिरा हो, बिजली गिरा हो, ये हम लोगों ने सुना नहीं है, तो इसके लिए हम लोग उसको सेकेंड प्रायोरिटी लिस्ट पे डालेंगे। और जो अर्थक्वेक है वो तो लीस्ट प्रायोरिटी पे जाएगा because उसके चांसेस बहुत कम है। अब ऐसे कोई रिस्क है, ये ऐसे फ्यूचर प्रॉब्लम्स अगर होंगे तो उसके लिए हम लोग प्लानिंग लेंगे और वो प्लानिंग प्रॉपर चल रहा है कि नहीं उसका मॉनिटरिंग करेंगे। तो रिस्क आइडेंटिफिकेशन में क्या होगा, हम लोगों ने एक चेकलिस्ट बनाया, तो वो चेकलिस्ट से हम लोग देखेंगे कि अगर पास्ट प्रोजेक्ट में ऐसे कोई रिस्क आए थे तो वो टाइम पे हम लोगों के पास जो एक्सपीरियंस लोग हैं, मतलब अगर फ्लड से अगर मुझे घर को बचाना है तो एक्चुअल में जो पर्सन, जो आर्किटेक्ट या जो सिविल इंजीनियर ने ऐसे एरियाज में फ्लड सिचुएशन वाले एरियाज में डेवलपमेंट किए, घर बनाया, प्रॉपर्टीज बनाया है, उसको मैं बुलाऊंगा और उसका मैं हेल्प लूंगा घर बनाने के लिए। उसके साथ में ब्रेनस्टॉर्मिंग करेंगे हम लोग, मतलब अलग-अलग स्टेक होल्डर्स को लेके आके अलग-अलग साइड के जो प्रॉब्लम्स है उसको भी हम लोग समझने का ट्राई करेंगे कि क्या हो सकता है और बाकी जगह पे क्या हो रहा है, है ना। तो उससे हम लोगों को पता चलेगा कि ओके यहाँ पे अगर ऐसा कोई डेवलपमेंट किया था फिर भी फ्लड आया तो वहाँ पे ये रिस्क जनरेट हो गया था, यहाँ पे भी ऐसा कुछ किया था फिर भी ऐसा कोई रिस्क जनरेट हो गया। तो बेसिकली हम लोग ये देखेंगे। And causal mapping, identify possible chain of cause and effect, कि मतलब सपोज अगर मैं बोल रहा हूँ कि अगर अर्थक्वेक आ गया तो अर्थक्वेक आया तो साथ में प्रॉपर्टी को लॉस होगा, उसके साथ जो हम लोगों ने इलेक्ट्रिसिटी, इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई के लिए केबल्स रखे हैं वो, वो डैमेज हो सकते हैं। और अर्थक्वेक आने के साथ में अगर प्रॉपर्टी डैमेज हो रहा है और बारिश अगर साथ में है तो बहुत ज़्यादा डैमेज हो सकता है, है ना। शॉर्ट सर्किट्स बहुत ज़्यादा हो सकते हैं, बहुत लोगों को, अ, उससे हार्म हो सकता है। तो मतलब कभी-कभी दो टाइप के, अ, अ, रिस्क अगर साथ में आ जाएंगे तो वो और ज़्यादा डैमेज कर सकते हैं। सो, यहाँ पे भी एग्जैक्टली सिमिलर पैटर्न्स पे, सिमिलर ग्राउंड्स पे हम लोग फोकस करने का ट्राई कर रहे हैं कि हम लोग कौन से टाइप के रिस्क पे फोकस कर रहे हैं, और वो रिस्क अगर आपको भी अगर फेस करना पड़ रहा है तो उसके पॉसिबल जो मेन प्रॉब्लम्स है वो क्या हो सकता है। ओके, ये हम लोग यहाँ पे बताने का ट्राई कर रहे हैं। अब ten BAMS ten top development risk है, मतलब एक बंदा है जिसने दस रूल बताए थे कि जिससे हम लोग खुद को बचा सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे अगर आप टेक्निक देखेंगे तो वो टेक्निक क्या क्या बता रहे हैं, ध्यान से देखो। दस रूल का टेक्निक क्या बता रहा है। Personal shortfall, staffing with top talent, job matching and team building. बहुत सिंपल है, आ, हम लोगों का आगे भी एक चैप्टर है उसमें भी हम लोग पढ़ेंगे। अब आप में से टीवाई में से हम लोग बहुत सारे लोगों को कंपनीज रिक्रूट करता है, तो वो कौन से बेसिस पे रिक्रूट करता है? अगर किसी को डेवलपमेंट में इंटरेस्ट नहीं है और उसको उठा के अगर मैं डेवलपमेंट का जॉब देता हूँ तो उसको जॉब की ज़रूरत है तो वो डेवलपमेंट में आएगा, ना नहीं बोलेगा, लेकिन वो उसका पैशन नहीं है तो क्या होगा, करने के लिए वो करेगा, अपने साइड से एक्स्ट्रा एफर्ट्स हम लोग एक्सपेक्ट नहीं कर सकते। कोई एक एक्स वाई जी पर्सन है जिसको डिज़ाइनिंग में इंटरेस्ट है, तो अगर वो डिज़ाइनिंग में इंटरेस्ट जो पर्सन को है उसको अगर मैं टेस्टिंग में डालता हूँ तो अगेन वो भी नहीं होगा। सो यहाँ पे हम लोग को क्या बोला है, जब अगर हम लोग यहाँ पे टॉप टैलेंट फाइंड करना है, जॉब मैचिंग और उसके हिसाब से टीम बिल्ड करना है, मतलब जिसको जिसमें इंटरेस्ट है ना वैसे जॉब में उनको रखो, क्लियर है। और उसके हिसाब से अगर हम लोग देखेंगे ना तो हर एक के जो पर्सनल इंटरेस्ट क्या है उसके हिसाब से अगर हम लोग स्टार्टिंग से अगर सेग्रीगेट करेंगे ना तो बेनिफिट होगा। Unrealistic time and cost estimate, क्या बोला है, multiple estimate technique, design to cost, incremental development. याद है हम लोगों ने समझा था इंक्रीमेंटल मॉडल। तो हम लोग क्या करेंगे, धीरे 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 अगर मुझे पॉसिबल रिस्क आइडेंटिफाई करने नहीं आ रहा है तो मैं थोड़ा डेवलपमेंट अभी करूंगा, थोड़ा उसके बाद वापस करूंगा, थोड़ा उसके वापस थोड़े टाइम के बाद करूंगा, वापस उसके ऊपर थोड़ा कुछ इंक्रीमेंट करते जाऊंगा। सो ये पैटर्न में हम लोग वर्क करें, वर्क करेंगे इंक्रीमेंटल डेवलपमेंट। और उसके हिसाब से पास्ट प्रोजेक्ट का भी हेल्प लेंगे हम लोग कि जहाँ पे हम लोगों ने सिमिलर अगर डेवलपमेंट्स किए हैं तो वहाँ का हम लोगों का एक्सपीरियंस क्या रहा है, इसको भी हम लोग फोकस में रखेंगे। Developing the wrong software function, improve software evolution, formal specification method क्या है, यूजर सर्विस चलेंगे, प्रोटोटाइपिंग चलेगा। याद है प्रोटोटाइपिंग मतलब डमी मॉडल साथ में बनाते जाएंगे, है ना। एंड अर्ली यूजर मैनुअल्स भी बनाएंगे जिससे यूजर को भी पता चलते जाए कि ये सॉफ्टवेयर जितना भी बना है वो कैसे यूज करना है, उसमें क्या क्या चीज़ें ऐड करना है, कौन से ऑपरेशंस कैसे परफॉर्म कर पाएंगे, ये सब चलेगा। डेवलपिंग the wrong interface, अब ये बहुत ज़रूरी है। अगर यूज़र इंटरफेस अगर रॉन्ग है तो आपका सॉफ्टवेयर अगर करेक्ट भी है ना तो भी यूज़र को समझ में नहीं आएगा कि उसको यूज़ कैसे करना है। तो यूज़र इंटरफेस जो है आपका बहुत करेक्ट होना चाहिए बाकी सॉफ्टवेयर्स के कंपैरिजन में।
ये यहाँ पे याद रखना है। गोल्ड प्लेटिंग ये थोड़ा हटा देना है कि हम लोग बहुत ज़्यादा बोल बचन करते हैं अपने सॉफ्टवेयर के बारे में। तो कभी कभी क्या होता है कि आपने बहुत ज़्यादा बोल बचन करके दिया है कि हाँ ये सॉफ्टवेयर ऐसा है वैसा है, ऐसा आप बता रहे हैं कि भाई आप उसको रॉकेट ही बेच रहे हैं और लास्ट में साइकिल निकलता है वो, तो that should not happen. तो यहाँ पे वही हम लोग बोल रहे हैं, requirement scrubbing, prototyping, cost benefit analysis, ये भी देखना है। मतलब आप सामने वाले बंदे को देखो, उसका बजट कितना है वो देखो और उसके हिसाब से आप प्रोजेक्ट सजेस्ट करो। उसका बजट नहीं है और उसके हिसाब से आप उसका बजट का थ्री टू फोर टाइम जो बजट होगा वैसा कोई प्रोजेक्ट बता रहे हैं तो ऑफकोर्स वो उसको अफोर्ड नहीं कर पाएगा। Then late changes to requirement, कभी कभी ये भी प्रॉब्लम क्रिएट करता है। That also creates a risk in our current ongoing project. मतलब बहुत टाइम बाद आपका सपोज फिफ्टी परसेंट प्रोजेक्ट हो गया, uh, आपका almost sixty percent suppose student module बन गया और उसके बाद मैं आपको बता रहा हूँ कि भाई स्टूडेंट मॉड्यूल में चेंजेस है। सो क्या होगा, अभी आपको करना भी पड़ेगा और आपने जो डेवलपमेंट किया है वो भी आपके वेस्ट हो गए और एग्जिस्टिंग कोड में आप रेक्टिफिकेशन करते हो ना, तब एरर के चांसेस बढ़ जाते हैं। Shortfall in externally supplied components, like inspection में कहीं पे अगर प्रॉपर नहीं हुआ है, बेंच मार्किंग आपने प्रॉपर नहीं दिया है, फॉर्मल स्पेसिफिकेशन नहीं है, कॉन्ट्रैक्ट अग्रीमेंट में कहीं पे प्रॉब्लम है, है ना, ये प्रॉब्लम्स हो सकते हैं। Then quality assurance procedures proper follow करना है, because quality अगर आपने प्रॉपर फॉलो किया ऑफ रिस्क आपके बहुत ज़्यादा कम हो जाते हैं। ओके, ये याद रखना है। तो वो है real time performance shortfall, simulation, benchmarking, prototype, वही सेम पॉइंट्स चल रहे हैं। And develop, developing technically too difficult, अब ये भी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट करता है या रिस्क जनरेट करता है, जिसकी वजह से आपके एप्लीकेशंस पे रिस्क आ सकते हैं कि आपका डेवलपमेंट बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट था और उसकी वजह से आपने जो भी डेवलपमेंट किया है ना वो स्पेसिफिक सूटेबल नहीं था, and that creates a problem. Okay, so वो सब जो हम लोग ये जो भी टाइप के रिस्क हम लोगों ने पढ़े वो सब अगर आप देखेंगे तो मेनली कहाँ पे मेन फोकस कर रहे हैं, प्रिंस टू फ्रेमवर्क पे जो यूएस बेस्ड है। Then उसके साथ अगर आप देखेंगे gold plating refers to inclusion of features that in fact are unnecessary, इसको गोल्ड प्लेटिंग बोलते हैं। काम के नहीं है तो भी आप सजावट के लिए वो फंक्शंस को ऐड कर रहे हो और अननेसेसरीली अपना खुद का ही आप बजट बढ़ा रहे हो। Okay, and which end up never actually being used. तो वो फीचर्स नाम के लिए सॉफ्टवेयर को अच्छा दिखाने के लिए आपने ऐड कर दिए, आपने कभी यूज़ भी नहीं किया ना आप आगे यूज़ करने वाले हो। ओके, रिस्क प्रायोरिटी कैसे डिफाइन करेंगे, रिस्क एक्सपोजर कितना ज़्यादा है, उसके पोटेंशियल डैमेज कितने ज़्यादा हो सकते हैं और प्रोबेबिलिटी ऑफ अकरेंस कितना है। अगर प्रोबेबिलिटी हाई है और डैमेज भी उसका बहुत ज़्यादा हाई है तो रिस्क, रिस्क एक्सपोजर जो है वो हाई हो गया, तो उसके हिसाब से आपको उसको पहले टैकल करना पड़ेगा।
ठीक है, सो पोटेंशियल डैमेज कितना हो सकता है, लाइक अगर फ्लड लाइक सिचुएशन अगर आता है तो कितना डैमेज होगा, प्रोबेबिलिटी उसका कितना है, जीरो टू वन के बीच में होता है probability. I hope we all know probability zero to one के बीच में कैलकुलेट करते हैं हम लोग। उसके बाद हम लोग यहाँ पे वो सेम अगर रिस्क असेसमेंट देखेंगे तो ऊपर जो मैंने बताया ये पॉइंट वाइज लिखा है, ये उसका सेम एक्सप्लेनेशन है। रिस्क एक्सपोजर, ये इक्वेशन याद रखना है, रिस्क एक्सपोजर का, रिस्क एक्सपोजर का आपका, अ, जो इक्वेशन है एग्जाम में ये लिखना है, potential damage multiply with probability of occurrence. तो अगर प्रोबेबिलिटी हाई है, अ, उसका, तो उसके हिसाब से फिर हम लोगों को उसमें चेंजेस करना पड़ेगा। क्या चेंजेस हम लोग करेंगे? बेसिकली हम लोग चेंजेस ये करेंगे कि हम लोगों को, अ, वहाँ पे, अ, उसके पोटेंशियल प्रिकॉशंस क्या लेने हैं। अगर प्रोबेबिलिटी हाई है तो, तो प्रिकॉशनरी मेजर्स क्या रहेंगे ये समझना पड़ेगा। सो देखो रिस्क प्रोबेबिलिटी हम लोग कौन से बेसिस के ऊपर डिफाइन करते हैं। We have levels, levels कौन से रहेंगे? High, significant, moderate and low. Low का मतलब है less than ten percent of chances happening that specific type of an event और that specific type of accident happening with your system. So इसका प्रोबेबिलिटी लो है। मॉडरेट का मतलब ten to twenty nine percent chances है कि ऐसा कोई प्रॉब्लम आ सकता है। सिग्निफिकेंट मतलब थर्टी टू फिफ्टी परसेंट चांस है और हाई का मतलब मोर देन फिफ्टी परसेंट। तो हाई एंड सिग्निफिकेंट अगर प्रोबेबिलिटी के आपके रेशियोज अगर है, it means आपको इसके ऊपर तो कंपलसरी वर्क करना ही करना पड़ेगा, आप इसको ऐसे ही नहीं छोड़ सकते। याद रखो ये जो टेबल मैंने दिया हुआ है ये बहुत प्रॉपरली आपको एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से याद रखना है। आप जब कभी रिस्क मैनेजमेंट वाला अगर कोई आंसर लिखते हैं तो उसमें प्रोबेबिलिटी लेवल्स आपको डालने हैं और उनके रेंजेस डालने हैं, ये आपको याद रखना है। ग्रेटर देन फिफ्टी परसेंट बराबर है, वो हाई लेवल पे आएगा, हाई प्रोबेबिलिटी रहेगा वो। Then significant में thirty two fifty percent chances है कि हो सकता है। मॉडरेट में टेन टू ट्वेंटी नाइन परसेंट है, याद रखो टेन टू ट्वेंटी नाइन मतलब थर्टी परसेंट से यहाँ पे ट्वेंटी नाइन से अगर ज़्यादा है तो वो ऊपर वाले लेवल पे जा रहा है। ये लेवल्स थोड़े प्रॉपरली याद रखना है, एग्जाम में इसमें मिस्टेक नहीं होना चाहिए। अगर ये प्रॉपर है तो आपका आंसर काफ़ी लेवल तक हम लोग को पता चलेगा कि वो प्रॉपर है। Qualitative description of impact on cost, मतलब अगर ये कोई प्रॉब्लम्स आते हैं तो उसका इम्पैक्ट कितना हो सकता है, बराबर है, ये हम लोग देखेंगे। तो अगर आप इम्पैक्ट लेवल अगर देखेंगे हाई है, सिग्निफिकेंट, मॉडरेट, वो सेम टेबल है यहाँ पे। ओके, प्रोबेबिलिटी मैट्रिक्स कैसे वर्क करेगा ध्यान से देखो। Okay, and you have to explain this probability matrix. चलो जल्दी से देखो यहाँ ध्यान से, ये टॉलरेंस लाइन है, मतलब ये टॉलरेंस लाइन के नीचे के आपके मैट्रिक्स के जो बॉक्सेस है ना, इसके ये लेवल पे अगर आपका, अ, इम्पैक्ट होता है, ये लेवल पे अगर आपका मेनली, अ, अगर, अ, What we से अगर रिस्क आता है तो उसको हम लोग बैर कर सकते हैं। ये आपका टॉलरेंस लाइन है। ये टॉलरेंस लाइन के ऊपर अगर आपका रिस्क का इम्पैक्ट अगर जाता है तो वो नॉन बेरेबल होगा, वो बहुत ज़्यादा डैमेज करेगा हम लोगों को। सो, इसके लिए अगर आप देखेंगे तो ये जो टॉलरेंस लाइन दिया हुआ है और ये टॉलरेंस लाइन में आपको क्या बता रहा है कि हम लोग का जो प्रोबेबिलिटी है, इम्पैक्ट जो आपके सिस्टम पे पड़ेगा, जो आपको बेयर करना पड़ेगा, वो कितना होगा। सो, यहाँ पे हम लोग ये ये अगर देखेंगे आप वाई एक्सिस पे इम्पैक्ट दिया हुआ है और एक्स एक्सिस पे आपके लिए प्रोबेबिलिटी डिफाइन है, तो ये दोनों का कॉम्बिनेशन मैट्रिक्स बता रहे हैं। तो अगर देखो इम्पैक्ट हाई है और प्रोबेबिलिटी भी उसका हाई है, मतलब ये अगर ऐसा कोई प्रॉब्लम आया तो उसको हम लोग टॉलरेट ऑफकोर्स नहीं कर पाएंगे। Then impact अगर सिग्निफिकेंट है लेकिन प्रोबेबिलिटी हाई है तो उसको भी हम लोग बेयर नहीं कर पाएंगे। इम्पैक्ट हाई है और प्रोबेबिलिटी सिग्निफिकेंट है तो भी उसको हम लोग बेयर नहीं कर पाएंगे। इम्पैक्ट हाई है, प्रोबेबिलिटी भले उसका मॉडरेट है तो भी उसको बेयर नहीं कर पाएंगे। So this is how we are going to explain this probability matrix. Okay, so risk planning कैसे होगा? सबसे पहले तो आपको एक्सेप्ट करना पड़ेगा कि ऐसा कोई रिस्क हो सकता है, because जब तक आप मानेंगे नहीं कि ऐसा कोई रिस्क हो सकता है, जैसे अगर मैं बोलता हूँ कि भाई यहाँ पे है ना कोई स्पेस स्पेसशिप आएगा, एलियंस आएगा और उसके अटैक करने के चांसेस है ह्यूमन बीइंग पे, तो भाई जब तक मैं इसको एक्सेप्ट नहीं करूँगा कि भाई ऐसा कोई स्पेसशिप आ सकता है जिसमें एलियंस रहेंगे और वो एलियंस आके हम लोग पे अटैक करेंगे, तब जाके हम लोग ऐसे रिस्क के अगेंस्ट काम करना चालू करेंगे। तो अगर मैं वो रिस्क को मान ही नहीं रहा हूँ तो क्या करेंगे? रिस्क अवॉइडेंस, बराबर है। तो यहाँ पे अगर मैंने एक्सेप्ट नहीं किया तो आगे काम चलना ही नहीं है। अगर मैंने एक्सेप्ट किया तो फिर हम लोग क्या बात करेंगे? अवॉइड the environment जहाँ पे ऐसे रिस्क आ सकते हैं। कि सपोज अगर मैं बोल रहा हूँ कि ओके ये एक्स वाई जी लोकेशन है, जैसे जैसे मैंने आपको बोला कि ओके एलियन का स्पेसक्राफ्ट, तो अभी उसका स्पेसक्राफ्ट काफ़ी बड़ा रहेगा, तो उसको उतरने के लिए रेगिस्तान या ऐसा कोई बड़ा प्लेस लगेगा। तो हम लोग क्या करेंगे, सिंपली ऐसे प्लेस को अवॉइड करो जहाँ पे ऐसे रिस्क ज़्यादा हो सकते हैं। Then अगर हम लोग को ऐसे प्लेस पे जाना भी है तो हम लोग रिस्क रिडक्शन के लिए अपने सिस्टम को या अपना जो एरिया है उसको इतना हम लोग सिक्योर रखेंगे कि ईजिली कोई वहाँ पे एंटर ना हो सके, या उसको हम लोग बुलेट प्रूफ बनाएंगे, है ना, जिससे कोई दूसरे इम्पैक्ट्स उस पर ज़्यादा ना आ सके। या फिर रिस्क ट्रांसफ़र, रिस्क ट्रांसफ़र का मतलब क्या होगा कि अगर मैं इसको हैंडल नहीं कर सकता ना तो जो एक्सपर्ट है भाई उनको दे दो हैंडल करने के लिए कि भाई आप इसमें एक्सपर्ट है, आप हैंडल करो, मुझसे ये हैंडल नहीं होगा, आप ये पार्ट डेवलप करो, ठीक है। और लास्ट जो होगा वो आपका रिस्क मिटिगेशन होगा। रिस्क मिटिगेशन मतलब try to reduce the impact of the risk अगर वो आ रहा है तो। मतलब अगर आपका डेटाबेस अगर लॉस हो रहा है सपोज, तो हम लोग ये रिस्क को मिटिगेट कैसे करेंगे? By keeping like what we say कि हम लोग ये रिस्क को मिटिगेट करने के लिए सपोज मैं uh, जो मेरा डेटाबेस है उसका बैकअप रखूंगा मैं, तो क्या हुआ, रिस्क मिटिगेशन है, ठीक है।
सो ये जो मैंने आपको बॉक्सेस में दिया है ये उसका टेक्स्ट बुक में डिटेलिंग ये टाइप का है, तो पाँच मार्क का आंसर आपका यहाँ से बन जाएगा। अगर कुछ बाकी रहता है तो यहाँ से आप वो पॉइंट्स ऐड कर सकते हैं। ओके, then उसके आगे आपको यहाँ पे अगर आप देखेंगे आपको क्या बताया, four commercial off the shelf software acquisition risk. सबसे पहले क्या है, इंटीग्रेशन। ओके, इंटीग्रेशन मतलब दो मॉड्यूल्स अलग-अलग बनाए, अब वो दोनों मॉड्यूल्स को हम लोग साथ में ला रहे हैं, इंटीग्रेट कर रहे हैं, वहाँ से रिस्क चालू होता है सबसे पहला तो। या फिर एग्जिस्टिंग सॉफ्टवेयर को हम लोग अपग्रेड कर रहे हैं, या हम लोग के पास आपको अपना सिस्टम जो है वो उसको एक्सटेंड करना है, लेकिन आपके पास उसका एक्चुअल सोर्स कोड ही नहीं है, तो क्या होगा, अगेन रिस्क पे हो आप, क्योंकि आपको उसका सोर्स कोड पहले डेवलप करना पड़ेगा, या फिर जिसने बनाया उसके पास से आपको सोर्स कोड लेना पड़ेगा, है ना। या फिर सपोज आपने जिसके पास से वो सॉफ्टवेयर मांगा था उसके साथ आपका कोई पंगा हो गया और उसने आपको स-, अ, अ, जो आपका प्रोडक्ट है वो देने से मना कर दिया, या उसका सोर्स कोड का अथॉरिटी देने से मना कर दिया, या फिर आपके कोई राइवल को उसने वो सेम सॉफ्टवेयर दे दिया, या उसका एल्गोरिदम जो है वो उसने आपके राइवल को दे दिया। तो अभी आपके राइवल के पास, अ, आपका जो सॉफ्टवेयर है उसका पूरा लॉजिक है, उसका पूरा एल्गोरिदम है, तो आपका सॉफ्टवेयर, आपका सिस्टम ज़्यादा रिस्क पे आ गया। ये अलग-अलग टाइप के हो सकते हैं, ठीक है। So difficulty in integrating the data format and communication protocol, बराबर है। जैसे अगर मैं बात कर रहा हूँ कि हम लोग इंडिया में जो भी डेटा स्टोर कर रहे हैं वो सपोज ओरेकल यूज़ कर रहे हैं, यूएस में वो जो भी डेटा स्टोर कर रहे हैं या प्रोसेस कर रहे हैं वो सपोज वो लोग कर रहे हैं M S S Q L server पे, और, और कोई लोकेशन पे वो माई एस क्यू एल यूज़ कर रहे हैं। तो अभी ये सबको इंटीग्रेट करने में कहीं प्रॉब्लम आ सकता है। और ये सब वापस आप मोबाइल पे एक्सेस कर रहे हैं तो मोबाइल के ऊपर ये सारे डेटाबेस जो है वो कंफर्टेबल नहीं है एक्सेस करने के टाइम पे। तो ये प्रॉब्लम्स के बीच में हम लोग बेसिकली क्या करेंगे कि हम लोग देखेंगे कि यहाँ पे जब अगर हम लोग ऐसे सिस्टम्स को इंटीग्रेट कर रहे हैं तो प्रॉब्लम्स क्या हो रहा है। Then upgrading, when supplier upgrades the package, package might not, uh, might no need longer meet the users precise requirement. So अगर आपने अपग्रेड कर दिया लेकिन अपग्रेडिंग में भी क्या हो रहा है कि उसका ओल्डर वर्जन जो था वो ज़्यादा बेटर था, या ऐसा हो गया कि अपग्रेड करने के बाद में वो पहले जितना ठीक ठाक चल रहा था वो, वो भी नहीं चल रहा अभी, मतलब उससे भी गया वो हालत अपग्रेड करने के बाद में। So that might also create a problem. Source code नहीं है, या सप्लायर ने बॉयकॉट कर दिया, या आपका जो लॉजिक या एल्गोरिदम है वो उसने आपके राइवल को दे दिया, that creates a risk. Okay, risk transfer already जैसे मैंने आपको बताया कि आप अगर, अ, श्योर नहीं हो, जैसे आप देखो कि हम लोग पेमेंट गेटवेज यूज़ करते हैं, तो अभी पेमेंट गेटवेज में, अ, बैंक टू बैंक जो मनी ट्रांसफ़र हो रहा है या और कोई एक्स वाई जी वे में जो मनी ट्रांसफ़र हो रहा है वो कितने सिक्योर वे में कैसे यूज़ करेंगे, उसका एल्गोरिदम आर्किटेक्चर क्या होना चाहिए, अ, कौन से टाइप से वहाँ पे अटैक हो सकता है, ये, ये सारे जो पॉइंट्स है ये मुझे क्लियर नहीं है।
तो जब अगर मुझे क्लियर नहीं है तो मैं सिंपली क्या करूँगा, रिस्क ट्रांसफर करूँगा, मतलब मैं थर्ड पार्टी को हायर करूँगा जो सिर्फ यही काम करता है, जो इसमें एक्सपर्ट है। तो मैंने अपना रिस्क थर्ड पार्टी पे ट्रांसफर किया, तो अगर फ्यूचर में कोई प्रॉब्लम होता है तो I can question them. Okay, next जो है वो है risk management. So risk management में अगर आप देखेंगे कंटिजेंसी आता है। इसमें हम लोगों ने बेसिकली क्या बोला, risk reduction activity would appear to have only a small impact on reducing the probability. For example staff का अगर एब्सेंट है because of any X Y Z thing, तो आप नए स्टाफ को हायर कर सकते हैं, बराबर है। लेकिन अभी आपने नए स्टाफ को हायर कर दिया टेम्पररी, लेकिन उसके पास उतना नॉलेज है वो सेम प्रोजेक्ट का, वो इतना कंफर्टेबली वर्क कर सकता है नहीं कर सकता है, ऐसा कोई पॉइंट्स नहीं है। सपोज कोरोना चल रहा है, तो कोरोना की वजह से आपके पाँच एम्प्लॉयज जो है वो कोरोना पॉजिटिव हो गए, अब वो ऑफिस में नहीं आ सकते ना वो काम करने के हालत में है, तो आपने पाँच नए लोगों को हायर कर दिया। अब आप वापस उनको ऑफिस में बुला रहे हैं। अब अगर कोरोना का जो हम लोग का पेंडेमिक सिचुएशन चल रहा है, इसमें अगर आप पाँच दूसरे लोगों को भी हायर करते हैं तो what are the chances कि उनको भी कोरोना नहीं होगा। There might be chances कि वो भी अगर रोज ऑफिस आ रहे हैं तो उनको भी कोरोना हो सकता है, बराबर है। तो वो वो क्या हो गया कि आपने थोड़े एम्प्लॉयज को एनकरेज किया, बराबर है, कि आप हेल्दी लाइफस्टाइल आप फॉलो करो, ये प्रिकॉशन लो, वो प्रिकॉशन लो, मास्क पहनो, ये वो, लेकिन फिर भी थोड़े बहुत टीम मेंबर्स जो है वहाँ पे अगेन हो ही सकता है कि उन्हों उनके साइड से कोई प्रॉब्लम ना हुआ हो, बराबर है, उन्होंने कोई प्रॉब्लम क्रिएट ना किया हो, लेकिन फिर भी प्रॉब्लम हो गया, है ना। सो, यहाँ पे अगर आप देखेंगे कि ये जो है मटेरियलाइज्ड रिस्क है, सर्टन थिंग कि कहीं पे आप, आपका इग्नोरेंस हो गया या कहीं पे आप ऐसे कोई पर्सन के साथ में हैं जिसको कोरोना था उसकी वजह से आपको प्रॉब्लम हुआ है, तो आपकी साइड से प्रॉब्लम नहीं हुआ है। सो, यहाँ पे आप देखो कि ये जो सिचुएशन पेंडेमिक सिचुएशन है, इसमें हम लोग किसी का फॉल्ट नहीं है, फिर भी हम लोग सब वो, वो भुगत रहे, राइट। सो अब यहाँ पे इसका एक ही वे हो सकता है, precautions, preventive measures. Preventive measures क्या है, जैसे हम लोगों को न्यूज़ में रोज सुनते हैं भाई, मास्क पहनो, सैनिटाइजर यूज करो, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, बस यही लास्ट है। Now deciding on the risk action, क्या हम लोग एक्शन ले सकते हैं अगर कोई रिस्क आया तो वो आएगा। सो, यहाँ पे आपको क्या बोला है, काउंटर मेजर्स क्या होने चाहिए। देखो आपको काउंटर मेजर्स में आपको क्या बोला है, यहाँ पे कितना डैमेज होगा, प्रोबेबिलिटी क्या होगा, उसके हिसाब से हम लोग देखेंगे कि काउंटर मेजर जो आपका होगा वो कितना स्ट्रांग होना चाहिए और उस पर हम लोग कितने ज़्यादा लोगों को हायर करेंगे काउंटर मेजर में। ओके, ये पॉइंट है। रिस्क रिडक्शन लेवरेज में हम लोग क्या देखेंगे, रिस्क रिडक्शन लेवरेज आपका पहले का रिस्क कितना था एस्टिमेशन और अभी का कितना है, डिवाइड बाय अगर कॉस्ट ऑफ रिस्क रिडक्शन कितना आपका इन्वेस्ट हो रहा है। अब सपोज कि अगर मेरा एक लाख का सोना है और उसको सिक्योर करने के लिए मैं अगर पचास हज़ार का एक स्टोरेज या एक सेफ लेता हूँ तो ये लॉजिकली नहीं है, क्योंकि मेरा एक लाख का सोना बचाने के लिए मैं पचास हज़ार एक्सपेंड कर रहा हूँ, तो ये लॉजिकल हुआ क्या? नहीं हुआ। तो ये वे में आपको देखना है। ओके, सो अगर रिस्क एस्टिमेशन अगर हम लोग देखेंगे कि risk exposure before risk reduction कितना था, कि आपने रिस्क रिडक्शन मतलब जो मैकेनिज्म अप्लाई किए, प्रिकॉशंस जो लिए, उसके पहले रिस्क कितना था और अब रिस्क कितना है। सो ये आपके इक्वेशंस है जो हम लोग फॉलो करते हैं। आर आर एल का मतलब क्या है? As you can say risk reduction leverage क्या है वो हम लोग यहाँ पे कैलकुलेट करते हैं। सो, अगर आर आर एल अगर ग्रेटर देन वन आता है ये कैलकुलेशंस के बाद में, तो आपने जो भी काम किया ना वो कुछ काम का किया है, वो आपको आपने जो भी किया वो वेस्ट नहीं गया है। लेकिन अगर ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है ना तो मतलब वो वेस्ट है। ठीक है, प्रोबेबिलिटी चार्ट दिया है यहाँ पे आपको। सो प्रोबेबिलिटी चार्ट बेसिकली वही बताएगा, है ना, कि कितने डेज पे आप कितना काम कर रहे हो और कंप्लीशन का प्रोबेबिलिटी क्या है। और वहाँ पे अगर प्रोबेबिलिटी देखेंगे हम लोग, अगर कोई एक काम अगर कंप्लीट हो रहा है उसमें रिस्क कितना आ सकता है, ये सारे पॉइंट्स पे फोकस रहेगा। So as was pointed out in chapter five, estimate of activity duration is realistic, a range of values. मतलब यहाँ पे हम लोग क्या बोल रहे हैं, प्रोबेबिलिटी क्या है कि अब वो काम खत्म होगा और आपने वो किया, उसका चांसेस कितने हैं, कितना दिन लगना चाहिए एक्चुअल में, और आप उसको कितने दिन में खत्म कर रहे हैं, ये पॉइंट्स देखेंगे हम लोग। और उसके हिसाब से अभी हम लोग ट्राई करेंगे, चेक करेंगे कि आपने जो भी काम किया है उसका रियलिटी क्या है। बिकॉज अगर प्रोबेबिलिटी कम था कि इतने टाइम में इतना काम हो सकता है, लेकिन फिर भी आपने आधा अधूरा कुछ तो करके दे दिया है, तो अभी रिस्क ज़्यादा हो गया उस पर, बराबर है, क्योंकि अभी आपने उसको आधा अधूरा कंप्लीट करके दिया है, तो उसमें रिस्क के चांसेस, उसमें कोई एक्सीडेंट होने के या प्रॉब्लम क्रिएट होने के चांसेस बढ़ गए। ओके, ये यहाँ पे हम लोग पॉइंट आउट करने का ट्राई कर रहे हैं। Okay, any other doubts anyone यहाँ तक जो हम लोगों ने डिस्कस किया उसमें?